गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? थोड़ी सी देरी हो गई आज, टेक्निकल कुछ दिक्कतें आ गई थी, है ना। कोई बात नहीं, ये सब तो होता ही रहता है। कुछ तकनीकी दिक्कतें जब आ जाती हैं तो फिर आदमी का उस पर वश नहीं होता, है ना। तो चलिए आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं। और जैसा कि हम लोग, हम लोगों ने पहले भी बताया हुआ है कि पहले से ही जो मॉडर्न india की कक्षाएं हैं वो वीरत सर के द्वारा शुरू कर दी गई हैं और उसके बाद अब जो फ्राइडे और सैटरडे का दिन रहेगा वो आपके लिए प्राचीन भारत या फिर ancient india के स्तर पर हम लोग जानेंगे, समझेंगे, प्राचीन भारत के इतिहास को टटोलेंगे कि किस तरीके से प्राचीन भारत में व्यवस्थाएं चल रही थी, राजनैतिक, आर्थिक या फिर सामाजिक, सांस्कृतिक जो भी व्यवस्थाएं थी वो किस तरीके से उस दौरान कैरी ऑन हो रही थी और उसमें किस तरीके से बदलाव होते रहे, है ना। तो आज की चर्चा के साथ हम साथ हम लोग प्राचीन भारत के इतिहास को व्यापक तौर पर पढ़ेंगे। यहाँ पर मैं दोस्तों शुरू में ही आपको जानकारी दे दूं कि जो ये कक्षाएं हैं, चाहे वो मॉडर्न india की कक्षा हो, चाहे फिर वो प्राचीन भारत की कक्षा हो, ये टोटलिटी में यदि हम कहें तो आपकी सिविल सेवा की परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसकी तैयारी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस लिहाज से आप हर एक लेसन या फिर कहें हर एक चैप्टर जो भी हम लोग कक्षा के दौरान पढ़ाते हैं, हर एक लेक्चर को आप ध्यानपूर्वक सुनिए, समझिए। जहाँ भी आपको क्यूरी होती है वहाँ पर आप निश्चित तौर पर पूछ सकते हैं। तो इस तरीके से आपके जो भी संशय हैं उसका समाधान भी हम लोग कर सकेंगे, है ना। यहाँ पर कुछ बच्चों के आ, कमेंट्स भी आने शुरू हो गए हैं। एक बच्चे ने पूछा है कि आ, सर क्या भारत के प्रथम महिला शासिका नहीं थी? ठीक है, कई सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। अब यहाँ पर हम लोग जब शुरू कर चुके हैं तो यहाँ पर देखो जो मेन बेसिक है, बेसिक ये है कि प्राचीन भारत का जो इतिहास है उसमें जो हमारा मेन आधार रहेगा वो rs sharma जी की जो किताब है NCERT, ओल्ड NCERT, वो है रामशरण शर्मा जी की। उसके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे और साथ ही जो अन्य महत्वपूर्ण किताबें हैं, तमिलनाडु बोर्ड की जो किताब है, साथ ही जो न्यू NCERT की किताब है, इसके बारे में भी हम लोग इस चर्चा के दौरान डिस्कशन करेंगे। जो कुछ बच्चे अपने क्यूरीज पूछ रहे हैं उसमें हम लोग आएंगे, धीरे-धीरे सभी क्यूरीज का हम लोग जवाब भी तलाशेंगे, लेकिन इस लेक्चर के माध्यम से, है ना, जब हम सातत्यता में आगे बढ़ते हैं, कंटिन्यूटी में आगे बढ़ते हैं, तो फिर हम चीज़ों को अच्छे से समझ पाते हैं। इसलिए बेहतर हम लोग तरीके से इसको पढ़ेंगे।
और साथ ही मैं यहाँ पर आपको ये भी जानकारी दे दूँ कि यह जो पूरा का पूरा लेक्चर रहेगा ये आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर पीपीटी के तौर पर या फिर कहें पीडीएफ फॉर्मेट के तौर पर आपको उपलब्ध हो सकेगा। इसलिए यदि बीच में आपको कभी ये संशय हो कि आखिर ये लेक्चर्स कहाँ से हम डाउनलोड करें, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, टेलीग्राम चैनल मेरा जो है वो है D I L I P dot K U K U M A R at the rate zero one, ठीक है ना। इस टेलीग्राम चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और देन फिर यहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल सकेगा। क्लियर? चलिए, तो आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं। और जो इतिहास है, इतिहास को सबसे पहले मैं बेसिक तौर पर आपके साथ साझा करता हूँ। इतिहास को मैं थोड़ा सा इलेबोरेट करने की कोशिश करता हूँ कि इतिहास का मतलब दरअसल किस तौर पर हम देखें और इसके आधार पर हम चीज़ों को आगे समझेंगे, ठीक है ना। देखो, इतिहास के स्तर पर यदि हम बात करें तो इतिहास को कुछ आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि यह क्या है, यह जिज्ञासा है, है ना। क्या है? जिज्ञासा। जिज्ञासा का मतलब क्या होता है? जानने की इच्छा। किस चीज को जानने की इच्छा? भाई विज्ञान के स्तर पर भी बात करें तो विज्ञान में भी जिज्ञासाएं होती हैं, है ना। तो यहाँ पर हम विज्ञान से इतर अतीत को जानने की जो इच्छा है उसे हम इतिहास के अंतर्गत पढ़ते हैं और समझते हैं, है ना। और जब हम अतीत का अध्ययन करते हैं तो यह पूरी की पूरी जो व्यवस्था है यह इतिहास के अंतर्गत आ जाती है। क्लियर? अच्छा, जब हम अध्ययन के माध्यम से ये समझते हैं कि भाई पहले के समय में क्या गतिविधियां चल रही थी और उसके आधार पर वर्तमान में क्या गतिविधियां चल रही हैं, हमने इसमें कितना अपना विकास किया है और इसमें हमें और कितना विकास करने की आवश्यकता है, क्या कुछ पहले कमियां रही थी या क्या कुछ पहले अच्छाइयां रही थी, इसका हम तुलनात्मक तौर पर अध्ययन करते हैं इतिहास के माध्यम से। क्लियर? तो ये जो एक आशय है इतिहास का वो आप यहाँ पर लेकर करके चल सकते हैं। क्लियर? एक कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि सर वीरत सर की क्लास क्लोज है। नहीं, वीरत सर की क्लास सप्ताह में चार दिन की है, Monday to Thursday, then Friday और सैटरडे मेरी क्लासेस रहेंगी प्राचीन भारत की, उनकी चार दिन की क्लासेस रहेंगी स्पेक्ट्रम आधुनिक भारत की। क्लियर? इस तरीके से हम लोग इतिहास को अलग अलग खंडों के आधार पर तैयार करेंगे और आपका प्रिपरेशन इस तरीके से हो सकेगा। क्लियर? कोई किसी को दिक्कत तो नहीं, संदेह तो नहीं? Good evening, good evening.
ठीक है। अच्छा, अब साथ ही सेशन को लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, और यदि आप में से किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब भी कीजिए। हम लोग हमेशा अपने प्रोग्राम्स में ये आप लोग को पुश करते रहते हैं, कई बच्चे ध्यान नहीं रखते। एनीवे, तो यहाँ पर देखो इतिहास को फिर हम आगे बढ़ें तो इसका विभाजन करके थोड़ा सा देखें कि भाई इसका यदि विभाजन किया जाए तो किस तरीके से इसको देखा जा सकता है। तो इसको दोस्तों तीन स्तरों पर यदि हम भारतीय इतिहास के संदर्भ में बातचीत करें तो इसको तीन स्तरों पर देखा जा सकता है। एक है प्राचीन भारत, है ना, जिसके बारे में हम लोग आज से कक्षा शुरू कर चुके हैं। दूसरा है मध्यकालीन भारत, है ना, मध्यकालीन भारत। और तीसरा जो खंड है वो होता है आधुनिक भारत। बात समझ में आ रही है? ये तीन खंड के तौर पर हम भारत के इतिहास को विभाजित करके देख सकते हैं। प्राचीन भारत का जो खंड है इसमें एक बहुत व्यापक तौर पर अध्ययन करना होता है, क्योंकि जो प्राचीन भारत है इसमें प्रागैतिहासिक काल से लेकर करके और जो लगभग 700 ईस्वी तक का जो समय है उसमें हम अध्ययन करते हैं प्राचीन भारत की गतिविधियों का, समाज और संस्कृति का। ठीक है, तो इस संदर्भ में यह जो खंड है अपने आप में बहुत ही व्यापक हो जाता है। इसके अलावा जो मध्यकालीन भारत का इतिहास है उसमें लगभग आ, हम ये कह कर चल सकते हैं कि 700 ईस्वी से लेकर कर करके लगभग 1707 ईस्वी, जबकि औरंगजेब की मृत्यु होती है, मुगल सम्राट औरंगजेब की मृत्यु होती है, उसके बाद मुगल साम्राज्य का धीरे धीरे उत्तरोत्तर पतन होने लगता है और उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद क्या होता है, मुगल साम्राज्य समाप्त हो जाता है, ब्रिटिश साम्राज्य जो है स्थापित हो जाता है। और इस समय तक की जो अवस्था है उसे आप मध्यकालीन भारत के अंतर्गत देख कर करके चल सकते हैं। रही बात आधुनिक भारत की, तो आधुनिक भारत के इतिहास को आप सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति से लेकर कर करके वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस की गतिविधि तक आप पढ़ सकते हैं, पढ़ते हैं। और ये टोटलिटी में जो सिविल सेवा के लिए पाठ्यक्रम है उसके कंटेक्स्ट में यहाँ पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं, उसी के आधार पर यहाँ पर इसको विभाजित कर कर करके आपको पढ़ना होता है। क्लियर? तो ये एक मोटे तौर पर जो विभाजन है प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और फिर आधुनिक भारत का, वो यहाँ पर आप देख देख कर करके आगे बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट तौर पे rs sharma जो है, rs sharma जी की जो किताब है इसको हम लोग पूरे विस्तार से व्यापक तौर पर पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर जो मैंने आपको शुरू में ही बताया कि तमिलनाडु बोर्ड की जो किताब है ancient india की और न्यू NCERT की जो किताब है और भी जो महत्वपूर्ण जानकारियां हैं जो आपकी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से उपयोगी हो सकते हैं उसको भी हम लोग चर्चा के दौरान शामिल करेंगे। क्लियर? चलिए अब थोड़ा सा फिर हम लोग और थोड़ा आगे बढ़े तो यहाँ पर कैलेंडर वर्ष के स्तर पर भी थोड़ी सी आपको जानकारी शुरू में ले लेनी चाहिए।
क्योंकि जब हम इतिहास पढ़ते हैं और उसमें भी प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ते हैं दोस्तों, तो फिर कुछ ऐसे शब्द हैं जिसका बारंबार इस्तेमाल किया जाएगा चर्चा के दौरान, इसलिए पहले ही उसके बारे में आपको आइडिया रहे तो फिर आपके लिए वो आसान रहेगा समझना। जैसे कि हम ईसा पूर्व के बारे में चर्चा करेंगे। मैं यदि कभी कहूँगा कि भाई एक हज़ार ईसा पूर्व, तो आपको ईसा पूर्व का मतलब ही नहीं समझ में आएगा, तो फिर आपके पल्ले पड़ेगा ही नहीं, है ना। इसी तरीके से ईस्वी, फिर बीसी, यानी कि यहाँ पर बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, ईसा मसीह के जन्म के पहले, उसी को हिंदी में कहा गया ईसा पूर्व, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के पहले। या जो एडी है इसका मतलब होता है अन्ना डोमिनी, यानी कि in the year of God, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के समय के बाद की जो अवस्था है उसे हम एडी के अंतर्गत मानते हैं। जैसे कि 600 एडी हमने कहा, तो ईसा मसीह के जन्म के साल के 600 साल बाद की जो अवस्था है उसे हम कहेंगे 600 एडी या 600 एडी के तौर पर उसे हम समझेंगे। क्लियर? अच्छा, फिर एक और टर्म आता है, ये अंग्रेजी में बहुत ही यूज किया जाता है, बीसीई। इसको कहा जाता है दोस्तों बिफोर कॉमन एरा, है ना। मैं जो जो कुछ बोल रहा हूं वो आप नोट कर लिया कीजिए अपने पास में, जहां भी आपको लगता है कुछ समझ में नहीं आ रही है बात तो फिर आप यहां पर कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। क्लियर? तो बीसीई के बारे में अभी जो हमने बताया बिफोर कॉमन एरा, और सीई का मतलब होता है कॉमन एरा, है ना। इसका भी सीधा सा मतलब है कि ईसा मसीह के जन्म के पहले और ईसा मसीह के जन्म के बाद की जो अवस्था है उसको इस तरीके से इंडिकेट किया जाता है। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना कि जाहिर सी बात है कि जो प्राचीन समय था उसके बारे में जानने के लिए, समझने के लिए पुरातत्ववेत्ताओं को अध्ययन करना पड़ता है, है ना। बिना अध्ययन के तो पता ही नहीं चल पाएगा कि ये जो आ, मंदिर था या फिर ये जो अभिलेख था या ये जो आ, कोई निर्माण कार्य हुआ था वो कितना वर्ष पुराना है, ये अवशेष कितना वर्ष पुराना है, ठीक है। उसके लिए उनको अध्ययन करना पड़ता है और कुछ वैज्ञानिक पद्धतियों का वे इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा सी कार्बन डेटिंग जो पद्धति है, इसका इस्तेमाल जो पुरातत्ववेत्ता हैं वो करते हैं अवशेषों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे भी शोध हुए हैं हाल के समय में जिसमें ये पता चला है कि जो कार्बन डेटिंग पद्धति है उससे एग्जैक्ट तिथि शायद नहीं पता चल पाती है। मान लीजिए उदाहरण के तौर पर यदि हम देखें तो यदि कार्बन डेटिंग में किसी भी वस्तु की यदि तिथि 1000 ईसा पूर्व बताई जा रही है तो हो सकता है कि वह जो वस्तु है वो 1100 या फिर 1200 ईसा पूर्व वह बनी हो, हाँ, या ये उसका जो उत्पादन है लगभग 1100 या 1200 वर्ष ईसा पूर्व हुआ हो, ईसा मसीह के जन्म के 1100-1200 वर्ष पहले उसका निर्माण हुआ हो। तो इस तरीके से कुछ जो है यहाँ पर एरस की स्थिति भी देखी जाती है, है ना। तो यहाँ पर जो ये बीसी है दोस्तों, कुछ जो गैर संशोधित आंकड़े रहते हैं जो कि एग्जैक्ट नहीं बता पाते हैं, उसमें स्मॉल बीसी का इस्तेमाल किया जाता है। और यदि एग्जैक्ट जो आंकड़े हैं या फिर संशोधित तिथि यदि बताई बताई जाती है तो उसमें कैपिटल बीसी का इस्तेमाल किया जाता है। यह आपको ध्यान में रखना है। यदि गैर संशोधित तिथि है यानी कि एग्जैक्ट तिथि पता नहीं चल पा रही है तो उसमें स्मॉल बीसी का इस्तेमाल होता है और संशोधित के लिए क्या होता है तो कैपिटल बीसी का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर? ये आपको मोटे तौर पर जानने की आवश्यकता है। ठीक है, अभी मैंने बताया ईस्वी और एडी, ईस्वी और एडी एक ही है, दोनों ही ईसा मसीह के जन्म के बाद की अवस्था को ही दर्शाते हैं। ई ईस्वी यानी कि ई जो आ, क्या जो बड़ी ई है या फिर दीर्घ ई आप कहते हैं, वह ईस्वी यानी ईसा मसीह के जन्म के बाद की अवस्था को ही बताता है। जैसे कि यदि हमने लिखा 600 ईस्वी, है ना, 600 ईस्वी, या फिर हमने लिखा 600 एडी, बात बराबर है, है ना, बात बराबर है, इसमें कोई भिन्नता नहीं है। ठीक है, अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और कुछ संवत के बारे में जानकारी इसके माध्यम से ले लेते हैं। ठीक है, इसके बारे में और भी हम आगे चर्चा करेंगे। जो ये तीन संवत की चर्चा मैंने की है, इसके अलावा भी कई सारे संवत हैं जो कि भारतीय इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, जैसे कि गुप्त संवत, कलचुरी, चेदी संवत, ऐसे कई सारे और संवत रहे थे जो अलग-अलग कालखंडों में उनका इस्तेमाल किया गया था, है ना। तो जो ये विक्रम संवत है, विक्रम संवत जो है ये संतावन ईसा पूर्व ये माना जाता है। ठीक है, अब मैंने यहाँ पर लिख दिया संतावन ईसा पूर्व, है ना, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के संतावन वर्ष पहले की यह बात है जबकि इस संवत की शुरुआत की गई थी। क्लियर? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? ठीक है, अच्छा, अब यहां पर थोड़ा सा मैं आपको और बताऊं कि भारत में मध्य प्रदेश का जो क्षेत्र है वहां पर उज्जैन है, है ना, और उज्जैन के बारे में कहा जाता है, उज्जैन के एक शासक के बारे में कहा जाता है विक्रमादित्य, उनका नाम बताया जाता है। उनके बारे में ये कहा जाता है कि विक्रमादित्य ने शक शासक को हरा कर कर करके और इस कैलेंडर की शुरुआत की थी, इस संवत की शुरुआत की थी संतावन ईसा पूर्व में। लेकिन इसमें एग्जैक्ट तो जानकारी नहीं है कि हाँ सही में ऐसा हुआ था या नहीं हुआ था, लेकिन एक कथा के तौर पर, पौराणिक कथा के तौर पर इनके बारे में इस तरीके से कुछ जानकारियां मिलती हैं। क्लियर? अच्छा, अब हम फिर बात करते हैं शक संवत की। तो यहाँ जो है 78 ईस्वी है ना, यहाँ पर लिखा जाएगा 78 ईस्वी या फिर 78 एडी। बात समझ में आ रही है? ये जो शक संवत है इसकी शुरुआत किसने की थी? इसकी शुरुआत कुषाण वंश के शासक कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। और ये माना जाता है कि जब कनिष्क, जो कुषाण वंश का बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही बड़ा शासक था, उसके शासनकाल में जब उसका राज्यारोहण हुआ था, जब वो गद्दी पर बैठा बैठा था जिस वर्ष, उसी वर्ष इस कैलेंडर की शुरुआत की गई थी। और यहाँ पर आप दो आप लोगों को जानने की आवश्यकता है कि यह जो शक संवत है ये भारत सरकार के राष्ट्रीय कैलेंडर के तौर पर मान्यता प्राप्त है। इसको आप नोट कर लो कि भारत सरकार का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है उसमें शक संवत को ही महत्व मिला हुआ है। किसके साथ में? तो ग्रेगेरियन कैलेंडर के साथ में, है ना। ग्रेगेरियन कैलेंडर, एक और जो कैलेंडर है वो ग्रेगेरियन कैलेंडर है, वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ग्रेगेरियन कैलेंडर, है ना। ग्रेगेरियन कैलेंडर का मतलब क्या हुआ कि जो सामान्य तौर पर जनवरी से लेकर करके दिसंबर तक का जो महीना होता है, जो हम लोग फर्स्ट जनवरी को अभी हैप्पी न्यू ईयर मनाए, है ना, तो ये जनवरी से लेकर के दिसंबर तक का जो महीना होता है इसी कैलेंडर को के माध्यम से इसको फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो ग्रेगेरियन कैलेंडर के साथ में भारत सरकार ने शक संवत को भी फॉलो किया हुआ है अपने राष्ट्रीय कैलेंडर के अंतर्गत, ठीक है। ये क्या बता रहा है, यानी ईसा मसीह के अठहत्तर वर्ष बाद, है ना, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब एक और ध्यान में रखिएगा, हिजरी संवत। हिजरी संवत का मतलब ये होता है कि जब मोहम्मद साहब मक्का से मदीना की ओर यात्रा किए थे तो उस यात्रा को हिजरा कहा गया था और उसी के संदर्भ में यह हिजरी संवत 622 ईस्वी में इसको शुरू किया गया, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के 622 वर्ष बाद की यह घटना है। क्लियर? यहां तक मेरे ख्याल से आपको किसी भी स्तर पर कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। एक छोटा सा सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा। आप सभी लोग इतने सारे कमेंट्स कर रहे हैं और बता रहे हैं, तो एक छोटा सा सवाल मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि जो इसमें से किस कैलेंडर, किस संवत के बारे में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिक्र मिलता है? इसमें से ध्यान से सुनना मेरे प्रश्न को, इन तीनों में से किस संवत के बारे में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिक्र मिलता है? ठीक है, इसका उत्तर दीजिए कमेंट सेक्शन में। इसका उत्तर मैं चाहूंगा कि आप दें और देन फिर उसके हिसाब से मैं रिप्लाई करूंगा। और इस बीच मैं आपको बता दूं कि जो ये शक संवत है इसको भारत सरकार के द्वारा 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। जिस तरीके से जो ग्रेगोरियन कैलेंडर में जनवरी फरवरी होता है, उसी तरीके से जो शक संवत है वो होता है चैत, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, मार्गशीर्ष को अगहन कहा जाता है, पौष, माघ और फाल्गुन।
ये जो है कैलेंडर के अंतर्गत इस संवत के अंतर्गत माने जाते हैं। जो चैत का महीना होता है 21 मार्च और 22 मार्च के आधार पर जो चैत का महीना होता है शक संवत का, उसके माध्यम से ये आ, कैलेंडर काम करता है। ठीक है, यदि लीप ईयर होता है तो फिर 21 मार्च होता है चैत का पहला दिन, और यदि लीप ईयर नहीं होता है तो 22 मार्च होता है चैत का पहला दिन। ये आपको ध्यान में रखिएगा। आगे इस पर एक मैं आपसे कुछ और सवाल भी करूंगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आगे हम लोग देखते हैं विक्रम संवत। विक्रम संवत, यस एग्जैक्टली विक्रम संवत है ना। मिति मार्गशीर्ष शुक्ला सप्तमी संवत 2006 विक्रमी। यहाँ पर ध्यान रखना, मैंने ये सवाल इसीलिए पूछा ताकि आप इस चीज को समझ पाए। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ध्यान से समझना, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था? हमारे संविधान को अंगीकृत किया गया था, अधिनियमित किया गया था और आत्मार्पित किया गया था। और संतावन ईसा पूर्व की यहाँ पर बात हो रही है, तो उन्नीस सौ उनचास में यदि आप 57 जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 2006 आएगा। तो वही 2006 वहां पर लिखा हुआ है कि मिति मार्गशीर्ष दो हजार मिति मार्गशीर्ष शुक्ला सप्तमी 2006 विक्रमी, है ना। तो इसी संदर्भ में यहाँ पर ये जो संवत है आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। क्लियर? नहीं, वही तो एक बच्चे ने कहा है मोटिवेशनल थॉट, इसने कहा है कि 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन मार्च को अपनाया गया था, पर प्रियम्बल के पहले ही दी गई थी। प्रियम्बल में विक्रम संवत के बारे में बताया गया, इसलिए तो मैंने आपसे पूछा है ना। प्रियम्बल तो में विक्रम संवत के बारे में चर्चा की गई, शक संवत के बारे में चर्चा नहीं की गई है। शक संवत 78 ईस्वी को दर्शा रहा है, है ना। कंफ्यूजन दूर हो गया ना। चलो ठीक है, याद कैसे हो गया होगा ये, याद कैसे होगा ये? याद तो होगा ही निश्चित तौर पर, जब आप रेगुलर पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे तो याद भी होगा। इसमें कुछ आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करने की आवश्यकता नहीं है। जो हम मैं लेक्चर के दौरान डिस्कशन करता हूँ उसको ध्यान से सुनिए और समझिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। अब आगे हम प्राचीन भारत का विभाजन यदि हम करें तो प्राचीन भारत का विभाजन तीन स्तरों पर किया जा सकता है। इसे प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, ये तीन स्तरों पर इसका विभाजन करके देखा जा सकता है। प्रागैतिहासिक काल में यदि हम देखें तो इस समय किसी भी स्तर पर कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। इस दौरान के लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, है ना।
ठीक है। अच्छा, इसके अलावा इस समय का जो व्यक्ति था, इस समय का जो मानव था, वो कैसे भी कर करके आखेट कर कर करके कैसे भी करके वो अपना जीवन यापन करता था। प्रागैतिहासिक काल के बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे, है ना, कि पाषाण काल, इसी के अंतर्गत पाषाण काल, पाषाण युग के बारे में आप अध्ययन करेंगे, पाषाण युग के बारे में। क्लियर? पाषाण या फिर पत्थर, इसको हम लोग प्रस्तर युग भी कहते हैं, है ना, प्रस्तर युग, या फिर इसे अंग्रेजी में कहा जाता है स्टोन एज। क्लियर? यहां पर यह आपको समझना है कि पाषाण, प्रस्तर और स्टोन एज तीनों एक ही है। ठीक है। अब जो पाषाण युग है, पाषाण युग में तीन स्तरों पर हम लोग पढ़ते हैं। एक होता है पूरा पाषाण काल, एक होता है मध्य पाषाण काल और एक होता है नव पाषाण काल। क्लियर? वो हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे, उसके बारे में और भी उसका डिवीजन किया जाता है, पूरा पाषाण काल भी का भी डिवीजन होता है। लेकिन यहाँ पर केवल महत्वपूर्ण जो बात है अभी ये आपको समझना है कि प्रागैतिहासिक काल के बारे में हमें कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिलता है। हमें उस समय के जो पत्थर हैं, पत्थरों के आधार पर ही उनका अध्ययन किया जाता है और देन फिर पता लगाने की कोशिश की जाती है कि उस समय का जीवन कैसा था। क्लियर? तो ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना, जानना। आगे जब हम बात करेंगे आद्य ऐतिहासिक काल की, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना होगा कि आद्य ऐतिहासिक काल में क्या स्थितियां थी। इस समय क्या था कि इस समय के लिखित साक्ष्य तो मिलते हैं, है ना, लिखित साक्ष्य इस समय के मिलते हैं, लेकिन वो जो साक्ष्य हैं दोस्तों वो अपुष्ट हैं, पूरी तरीके से वो पढ़े नहीं जा सके हैं और इसी कारण से एक दिक्कत यहाँ पर सामने आती है। लिखित साक्ष्य मिलते हैं लेकिन अपुष्ट, है ना, लिखित साक्ष्य तो मिलते हैं लेकिन इनकी पुष्टि नहीं की जा सकती है। और इस काल के अंतर्गत ध्यान रखना, इस काल के अंतर्गत जो हड़प्पा सभ्यता है, है ना, हड़प्पा सभ्यता और वैदिक संस्कृति, वैदिक संस्कृति, इन दोनों को साथ में लेकर करके चलना होता है। ठीक है। अब आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि सर वैदिक संस्कृति के बारे में तो हमें वैदिक वेद जो चार वेद हैं उसमें तो संस्कृत में लिखा गया है, उसको तो पढ़ा जा सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह आपको ध्यान रखना है कि जो वैदिक संस्कृति से संबंधित जो लिखित साक्ष्य मिले हैं उनका पुरातात्विक संस्कृति से सहसंबंध स्थापित नहीं हो सका है और इसी लिहाज से जो पुरातत्ववेत्ता हैं वो इस संस्कृति को भी अभी आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत ही मान करके चलते हैं। हालांकि इसको लेकर के मैं यहाँ पर फिर से आपको सचेत करना चाहूँगा कि हालांकि इस बात को लेकर कर करके जो पुरातत्ववेत्ता हैं, जो शोधकर्ता हैं, उनके मध्य में विवाद की स्थिति पैदा होती है कि क्या वैदिक संस्कृति को इतिहास के अंतर्गत रखा जाए या फिर न रखा जाए। लेकिन जो बहुमत अभी तक दिखा है वो यही है कि वैदिक संस्कृति से संबंधित जो गतिविधियां हैं उसको भी आद्य ऐतिहासिक काल के ही अंतर्गत रख कर करके हम समझ सकते हैं। इस संदर्भ में जब हम आद्य ऐतिहासिक काल में आएंगे, जब हम हड़प्पा सभ्यता सभ्यता के बारे में शुरू करेंगे पढ़ना पढ़ाना, देन फिर आपको और विस्तार से मैं बताऊंगा कि इसकी क्या कुछ विशेषताएं हैं और इसमें क्या कुछ अन्य बातें निहित हैं। ठीक है, अभी आपको ये समझना है कि इस समय के लिखित साक्ष्य मिलते हैं लेकिन वो पढ़ पढ़े नहीं जा सके हैं। जो इस समय की लिपियां मिली हैं वो पढ़े नहीं जा सकी हैं। ठीक है, जो सबसे पहली जो लिपि मिली है, जो सबसे पहला जो अभिलेख मिला है जिसको पढ़ा जा सका है, वो कौन सा अभिलेख है? वो है अशोक का अभिलेख। और यहीं से ऐतिहासिक ऐतिहासिक काल की शुरुआत मानी जाती है, है ना। अशोक का अभिलेख, सम्राट अशोक, है ना, सम्राट अशोक का जो अभिलेख मिला है और जेम्स प्रिंसेप साहब ने उसको पढ़ने में सफलता हासिल की थी, तो उसके बाद से ही का जो समय है उसे ऐतिहासिक काल के अंतर्गत माना जाता है। यानी कि ऐतिहासिक काल में आप किसे समझ सकते हैं? जिसके लिखित साक्ष्य तो मिले ही मिले हैं, साथ ही उनको पढ़ा भी जा सकता है। ठीक है, जिसके लिखित साक्ष्य तो मिले ही हैं और साथ ही पढ़ा भी जा सकता है, है ना, प्लस पठनीय, ठीक है, पढ़ा जा सकता है। क्लियर? तो ये आपको यहां पर ध्यान में रखने की आवश्यकता है। ओके, हाँ, ओके, चलो अब यहाँ पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब इस चीज को विस्तार से हम हर एक काल के बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल के संदर्भ में जो भी चैप्टर्स हैं, जो भी कालक्रम है, उसके बारे में हम लोग विस्तार से समझेंगे। लेकिन यहाँ पर हम एक एक चीज़ कर करके अभी हमें आपको मोटे तौर पर बता दे रहा हूँ कि इसका मतलब क्या होता है। जब हम इसको एक एक करके पढ़ेंगे तो इसको जब विस्तार से समझेंगे तो इस दौरान की जो आ, संस्कृति रही, इस दौरान की जो व्यवस्था रही, वो किस तरीके से आगे बढ़ी, किस तरीके से मनुष्य को अपना जीवन जीने के लिए मशक्क़त करना पड़ा, कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, उसके बारे में भी हम आगे बातचीत करेंगे। क्लियर? चलिए, अच्छा, अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और इसको ये समझें कि भाई विगत वर्षों में पूछे गए जो प्रश्नों की प्रवृत्ति है वो कैसी रही है। जाहिर सी बात है कि प्राचीन भारत का जो इतिहास है ये पढ़ने में आपको आनंद तब ज़्यादा आएगा जब आपको इस बात का एहसास होगा, आभास होगा कि भाई ये जो खंड है, ये खंड हमारी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना। एक तो जानकारी के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है ही, और साथ ही परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसका महत्व अपने आप में हो जाता है। इसको यदि हम देखें तो देखो 2022 में जो प्रश्न पूछा गया था, 16 प्रश्न इतिहास से पूछा गया था, उसमें से 5 प्रश्न प्राचीन भारत से आए थे। क्लियर? 2021 में यदि हम देखें तो 21 प्रश्न पूछा गया था इतिहास से, उसमें से लगभग 7 ऐसे सवाल थे जो कि प्राचीन भारत से आया था। क्लियर? 2020 की यदि हम बात करें तो इसमें 20 सवाल पूछा गया था इतिहास से, और इसमें से 10 सवाल ऐसे थे जो कि प्राचीन भारत के खंड से आया था। और प्राचीन भारत अपने आप में इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इस दौरान में कई ऐसे टर्म्स, कई ऐसे गतिविधियों का उपयोग होता रहा है, गतिविधियों का इस्तेमाल किया जाता रहा है, जिसके बारे में आप यदि जानेंगे तो फिर उसके माध्यम से वर्तमान में जो परिस्थितियां हैं, वर्तमान में जो स्थितियां हैं, इसको भी आप इंटरकनेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो इन बिटवीन ये जो एक ट्रेंड रहा है, इससे आप, इसके आधार पर आप चीज़ों को और बेहतर तरीके से आगे समझ सकते हैं कि भाई आपके लिए परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से यह जो विषय है, यह विषय कितना अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। क्लियर? अच्छा, अब थोड़ा हम और आगे बढ़ें कि एक प्रश्न यह उठ सकता है कि सिविल सेवा की परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पाठ्यक्रम है इतिहास का, उसमें क्या पाठ्यक्रम कहता है और क्या उसके आशय हैं, क्या उसका मतलब है। तो देखो, यदि हम पाठ्यक्रम की बात करें, इसमें केवल यह बताया गया है कि भारत का इतिहास प्लस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, केवल ये एक शब्द लिख दिया गया है, भारत का इतिहास। अब भारत के इतिहास में क्या-क्या है, सब कुछ है, है ना। तो इस संदर्भ में हम इस पाठ्यक्रम को और व्यापक तरीके से और एक्सक्लूसिव वे में पढ़ेंगे। क्लियर? चलिए, अच्छा, अब हम चैप्टर की शुरुआत करते हैं। जो rs sharma जी की किताब है ओल्ड NCERT की, उस किताब में टोटल 29 चैप्टर हैं, टोटल 29 चैप्टर्स हैं। इन सभी चैप्टर्स को हम एक एक कर कर करके उसी चैप्टर के बेस पर हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे और जो महत्वपूर्ण जानकारियां हैं उससे हम लोग रूबरू होते रहेंगे। इस किताब में जो पहला चैप्टर है वो है प्राचीन भारतीय इतिहास का महत्व, है ना। ये अपने आप में बहुत अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप यदि इतिहास पढ़ने वाले हैं, भारत के इतिहास को पढ़ने वाले हैं और उसमें भी भारत के प्राचीन इतिहास को पढ़ने वाले हैं, तो आपको पहले इसका महत्व पता होना चाहिए। जब आप इसके महत्व को समझेंगे तब फिर इसके बारे में पढ़ने में आपकी रुचि बढ़ेगी।
क्लियर? ये चीजें आपके लिए बहुत ही जरूरी हैं, ठीक है। अच्छा, आगे अब देखें, पहला यहाँ पर जो है वो क्या है, वो कहता है कि प्राचीन संस्कृतियों के विकास की जानकारी हमें इसके माध्यम से मिलती है, है ना। भारत में कई सारी संस्कृतियां आई, कई सारे संस्कृतियों का मेल मिलाप हुआ है और उसी के बारे में यहाँ पर ये बताया गया है इस संदर्भ में कि यहाँ पर कई सारी संस्कृतियों का विकास हुआ है। यहाँ पर आर्य आए, है ना, हिंद यूनानी आए, शक, पहलव, कुषाण, ठीक है। हम प्राचीन भारत की बात कर रहे हैं, आप ब्रिटिश और बाकी जो यूरोपीय कंपनियां हैं उसके बारे में यहाँ पर मत समझिएगा, ठीक है। तो ये सभी जो आए भारत के बाहर से आए और यहाँ पर आकर करके यहीं पर रच बस गए, है ना। भारत को ही इन्होंने अपना घर बना लिया, है ना। और ये जो भी आए, आर्य आए या हिंद यूनानी पहलव, ये जो भी लोग आए, इन्होंने अपने साथ में अपनी संस्कृति को यहाँ पर ले आया और भारत की जो यहाँ की वास्तविक संस्कृति थी, यहाँ की जो मौलिक संस्कृति थी, उसके साथ इनकी संस्कृतियों का मिलाप हो गया, है ना। और वह जो एक मिश्रित संस्कृति है, कंपोजिट कल्चर है, वो आज के दौर में भी आज तक वह कंटिन्यू बना हुआ है। और यह भारत की संस्कृति की एक अपनी विशेषता है, उसका एक अपना लक्षण है, है ना। तो यहाँ पर यह अपने आप में बहुत ही जरूरी हो जाता है समझना कि प्राचीन संस्कृतियों के बारे में हमें जानने का मौका मिलता है। साथ ही उस समय के जो लोग थे वो कैसे रहते थे, कैसे वो अपना जीवन यापन करते थे, क्या खाते पीते थे, किस तरीके से वह कृषि करते थे, किस तरीके से वह पशुओं को या जानवरों को पालते थे, है ना, किस तरीके से वो व्यापार वाणिज्य वगैरह करते थे, इसके बारे में हमें इस माध्यम से जानकारी मिलती है। क्लियर? दूसरी बात, जो भारत है, भारत में अनेकता में एकता की तस्वीर दिखती है, है ना। अनेकता में एकता, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, इसकी तस्वीर दिखती है और इसके कुछ जो लक्षण हैं वो यहाँ पर दिग्दर्शित होते हैं, वो यहाँ पर स्पष्ट होते हैं। क्लियर? मुझे थोड़ा कमेंट भी पढ़ लेना चाहिए, कुछ बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं, भारत संस्कृत में मिल गए, ठीक है, ऐसा कुछ खास नहीं है। अच्छा, अब यहाँ पर फिर हम आगे बढ़ें तो जैसे कि अनेकता में एकता की बात की जाए तो आर्य और प्राक आर्य, प्राक आर्य आए, साथ में प्राक आर्य। प्राक आर्य का मतलब हुआ जो द्रविड़, और तमिल संस्कृति के लोग थे, और जो यहाँ की जनजातियां है ना, इनको आप प्राक आर्य के अंतर्गत मान सकते हैं। तो आर्य जो बाहर से बाहर से आए, जब हम जब हम वैदिक संस्कृति के बारे बारे में पढ़ेंगे तो आर्य कौन थे, क्यों आए, कैसे आए, उन्होंने यहाँ पर आकर करके क्या कुछ नया किया, इसके बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। बहरहाल अभी आपको ये समझना है कि ये सभी जो हैं एक दूसरे के साथ मिलकर कर करके एक दूसरे के साथ आगे बढ़े, अपने संस्कृति का दूसरे की संस्कृति के साथ मिलाप होता चला गया। वहीं जब हम बात करें भाषाई मिलाप की, तो भाषाई स्तर पर एक तरफ जहां पर प्राकृत भाषा है ना, संस्कृत, ठीक है ना, ये जो भाषाएं हैं इनका भी मिलाप हुआ। साथ ही जो द्रविड़ भाषा है, बात समझ आ रही है, इन सभी भाषाओं का एक दूसरे से मिलाप हुआ। यानी कि उत्तर भारत के उत्तरी हिस्से से दक्षिणी हिस्से में और दक्षिणी हिस्से से उत्तरी हिस्से में भी भाषाओं के आधार पर आदान प्रदान हुआ, है ना। जो संगम साहित्य, संगम साहित्य के बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ेंगे। संगम साहित्य में वैदिक संस्कृत के भी कुछ शब्द मिलते हैं। तो जो वैदिक संस्कृत है उसमें द्रविड़ भाषा या द्रविड़ से संबंधित भी कुछ शब्द मिल जाते हैं। जो जनजाति बोली बोलते थे, जनजातियों की जो भाषाएं होती थी, उनके भी जो उदाहरण हैं वो सामान्य तौर पर प्राकृत में या जो आम बोलचाल की भाषा है इसमें मिल जाता है। तो इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि उस समय भाषाई मिलाप जो है एक व्यापक तौर पर देखा जा सकता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जब हम भाषा की बात करते हैं तो भाषा का मतलब क्या होता है, जो भी हम बोलते हैं जिसके माध्यम से हम अपनी अभिव्यक्ति करते हैं, है ना। हम अपनी अभिव्यक्ति बोल कर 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 सकते हैं या फिर लिख करके कर सकते हैं। ध्यान से सुनना कि हम अपनी जो अभिव्यक्ति है वो कैसे कर सकते हैं, या तो तुम बोलो या तो तुम लिखो। जैसे कि अभी तुम अपनी अभिव्यक्ति कर रहे हो लिख करके, है ना, या मैं अपनी अभिव्यक्ति कर रहा हूं बोल करके भी और लिख करके भी, ठीक है। जब हम लिखते हैं तो फिर वह लिपि के अंतर्गत आ जाता है, लिखावट। लिपि का मतलब होता है लिखावट, है ना। तो जब हम लिखते हैं तो वह लिपि के अंतर्गत आ जाता है। और भारत में जो सबसे प्राचीन लिपि मानी जाती है वह ब्राह्मी लिपि, है ना, ब्राह्मी लिपि, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखिएगा कि rs sharma जी ने अपनी पुस्तिका में ये स्पष्ट तौर पर लिखा है कि एक समाज को तब तक सभ्य नहीं समझा जाता जब तक कि वह लिखना न जाने। ध्यान से सुनना कि एक समाज को तब तक सभ्य नहीं समझा जा सकता जब तक कि वह लिखना ना जाने। और लिखित भाषा के, लिखित जो लिपि है, लिखित भाषा के तौर पर जो महत्वपूर्ण लिपि है वह ब्राह्मी लिपि के तौर पर जानी जाती है। और ब्राह्मी लिपि का इस्तेमाल सबसे पहले किसके अभिलेख में मिलता है? अशोक के अभिलेख में, है ना, अशोक का अभिलेख। बात समझ में आ रही है? और इसके बाद से ही कई सारी लिपियों का उद्गम हुआ। जैसे वर्तमान में जो हम हिंदी लिखते हैं वह कौन सी लिपि है, उसमें कौन सी लिपि का हम इस्तेमाल करते हैं, सबको पता होना चाहिए। देवनागरी लिपि का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो ब्राह्मी के बाद से ही ब्राह्मी ही कई सारे शाखाओं में डिवाइड हुई। उत्तरी ब्राह्मी, दक्षिणी ब्राह्मी, उत्तरी ब्राह्मी में भी कई सारी उपशाखाएं हुई, कुटिल लिपि हुई, शारदा लिपि हुई, उसी के माध्यम से प्राचीन नागरी लिपि हुई और उसके बाद देवनागरी लिपि का विकास हुआ। तो यहाँ पर आपको ये समझने की आवश्यकता है कि जो भाषाई मिलाप है ये भाषा के स्तर पर और लिपि के स्तर पर दोनों ही स्तरों पर देखा गया। बात समझ में आ रही है? जैसे कि जो दक्षिण भारत के स्तर पर लिपि का विकास हुआ उसमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण लिपि ग्रंथ लिपि है। ध्यान से सुनना, कभी परीक्षा में पूछ सकता है कि भाई दक्षिण भारत के स्तर पर कौन सी लिपि का विकास हुआ था, तो उसमें जो चोल, चेर, पांड्य, पल्लव है ना, ये इन शासकों के या फिर इन राजवंशों के शासनकाल में ग्रंथ लिपि का विकास हुआ था। क्लियर? तो ये आपको यहाँ पर ध्यान से समझने की आवश्यकता है। क्लियर? अच्छा, अब हम आगे बढ़ें। इसके माध्यम से जो भारत की अनेकता में एकता का जो एक सूत्र दिखता है भारत के इतिहास के माध्यम से, वो यहाँ पर समझने की आवश्यकता है कि एकता बनाए रखने का प्रयास शुरू से ही किया गया है। क्लियर? हम्म, क्या है सर साथ साथ रिलेटिव? यस, बिल्कुल। आप इंतजार कीजिए, आपको आज के लेक्चर के आधार पर एक क्वेश्चन भी मैं दूंगा अंत में। यदि शुरू में ही क्वेश्चन करें तब तो फिर फायदा ही क्या है ना, जब पूरी पढ़ाई हो जाए तब तो उसका उत्तर दोगे ना, है कि नहीं? शुरू में ही उत्तर कैसे दे दोगे, इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखने की आवश्यकता है। क्लियर? तो यहाँ पर आपको समझना है कि एकता बनाए रखने के प्रयास कैसे किए गए, क्या कुछ किया गया, है ना। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि जैसे यहाँ पर थोड़ा उदाहरण के स्तर पर भी देख लो, ये अशोक के शासनकाल के दौरान का ये एक मैंने आपको चित्र दिखाया है। यह जो है ये ब्राह्मी लिपि है, है ना, ये ब्राह्मी लिपि है।
है ना। और ये इसको यहाँ पर जब डिकोड किया गया तो क च ढ द म र इस तरीके से इसको डिकोड किया जा सकता है, है ना। थोड़ा सा रोचक लग रहा है ना कि ब्राह्मी लिपि किस तरीके से आ, आप देख सकते हैं ना कैसे लिखी जाती थी, है कि नहीं। तो यहाँ पर थोड़ा सा एक इमेज के माध्यम से मैंने आपको दर्शाने की कोशिश की है ताकि आपको एक आइडिया मिले कि आखिर पहले की जो लिपि थी वह कैसे लिखी जाती थी, है ना। देवनागरी कैसी लिपि है बताना, देवना <clears throat> देवनागरी कैसी लिपि है? देवनागरी एक अक्षरात्मक लिपि है, है ना, क्योंकि लिपि के भी कई प्रकार हुए हैं। अब हम लोग उसमें बहुत भाषा के स्तर पर बहुत अधिक विस्तार से नहीं जाएंगे, लेकिन देवनागरी के स्तर पर यदि हम बात करें तो यह एक अक्षरात्मक लिपि है, इसमें अक्षरों का उपयोग किया जाता है, है ना। तो यहाँ आपको थोड़ा और आगे आ, मैं अब बताऊं कि जब हम बात कर रहे थे कि अनेकता में एकता का सूत्र देखा गया है प्राचीन भारत में शुरू से ही, और पूरे भारत को, है ना, पूरे भारत को भारतवर्ष के नाम से इंगित किया गया है, है ना, भारतवर्ष के नाम से इंगित किया गया है। और यहाँ की जो जनता है, यहाँ के जो लोग हैं, उनको भरत संतति कहा गया है। क्या कहा गया है? भरत संतति। संतति का मतलब क्या होता है? संतान, जो बच्चे होते होते हैं उनके बारे में कहा जाता है, तो भरत संतति। भरत कौन है इसके बारे में भी हम आगे बढ़ेंगे, विस्तार से समझेंगे। लेकिन जो अभी बात आपको समझने की आवश्यकता है कि शुरू से ही भारत को एक देश के तौर पर समझा गया है, इसको इस तरीके से इंगित किया गया है। और साथ ही उस समय यदि हम कहें तो एक शब्द चलता था चक्रवर्तिन, है ना, चक्रवर्तिन। इसका मतलब क्या होता था? ये जो व्यक्ति होता था इसके बारे में यह समझा जाता था कि भारत के पूरब से लेकर करके पश्चिम तक, उत्तर में कश्मीर से लेकर करके और कन्याकुमारी तक इसका पूरा एक छत्र राज्य माना जाता था और इस ऐसे व्यक्ति को चक्रवर्तिन की संज्ञा दी जाती थी। आपने सम्राट अशोक का नाम सुना होगा। सम्राट अशोक ने भारत के बहुत व्यापक क्षेत्र पर शासन किया था और भारत की एकता को बनाए रखने की कोशिश की थी, है ना। जो दक्षिण का जो हिस्सा था, दक्षिण के कुछ हिस्से को उसने अपने शासन के अंतर्गत नहीं लिया था, लेकिन जो एक व्यापक क्षेत्र था भारत का उस पर निश्चित तौर पर अशोक का शासन रहा था। उसी तरीके से जो समुद्रगुप्त है, है ना, समुद्रगुप्त जो कि गुप्त वंश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण राजा माने जाते हैं और इनको लोग कहते हैं कि भारत का नेपोलियन। हालांकि नेपोलियन बहुत बाद में हुआ है, है ना, नेपोलियन बहुत बाद में हुआ है। समुद्रगुप्त को ही लोग कहते हैं कि भारत का नेपोलियन। तो समुद्रगुप्त ने भी भारत के एक व्यापक क्षेत्र पर शासन किया था और यहाँ पर भारत को एक अखंड भारत के तौर पर जानने पहचाने में पहचानने में यहाँ पर मदद मिलती है। प्राचीन भारत के जो लोग थे, उस समय के जो शासक वंश थे, उन्होंने इस संदर्भ में भरपूर कोशिश की थी। ठीक है, तो ये कुछ ऐसे संदर्भ हैं जो कि यहाँ पर आपको समझने की आवश्यकता है कि अनेकता में एकता के माध्यम से किस तरीके से भारत को एक राजनैतिक स्तर पर या फिर कहें सांस्कृतिक स्तर पर एकता बनाए रखने की कोशिश की गई थी। क्लियर? अच्छा, अब एक और जो पहलू है वो यहाँ पर यह समझना है कि अनोखी सामाजिक व्यवस्था का उदय भारत के प्राचीन समाज में देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देखो, ध्यान रखना, मैंने शुरू से ही बताया है कि अतीत को समझते हुए वर्तमान में जो स्थितियां हैं, परिस्थितियां हैं, उसको हम एक इवैल्यूएट करते हैं, उसका हम आकलन करते हैं और यह देखते हैं कि हम वर्तमान में जिस पोजीशन में हैं वह पोजीशन कितना उन्नत हुआ है या फिर कितना वह अवनत हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर जो अनोखी सामाजिक व्यवस्था है इसके माध्यम से आपको मैं बताऊं कि यहाँ पर वर्ण व्यवस्था का विकास हुआ है ना, यहाँ पर जाति व्यवस्था का विकास हुआ। बात समझ में आ रही है? ये सभी जो व्यवस्थाएं हैं ये ऐसा तो है नहीं कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से शुरू हुई है, है ना, ऐसा हो सकता है क्या? असंभव है। ये तो प्राचीन काल से ही चली आ रही है, है ना। तो प्राचीन काल में जो सामाजिक ढांचा था, जो आर्थिक ढांचा था, वो किस तरीके से काम कर रहा था, इसके बारे में जब हम जानेंगे तो हम जड़ों को समझेंगे। जब आप जड़ तक पहुंच जाएंगे तब आज की जो स्थिति है, परिस्थिति है, उसको भी अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। क्लियर? तो उस समय की जो सामाजिक व्यवस्था थी उसके बारे में यहाँ पर यह बताया गया है कि अनोखी सामाजिक व्यवस्था का उदय हुआ था। जो लोग बाहर से आए थे, जैसा कि अभी हमने चर्चा की कि कुषाण, पहलव, शक, ये जो बाहर, भारत के बाहर से भी आए, वो भी इस वर्ण व्यवस्था में कहीं ना कहीं वो एडजस्ट हो गए, है ना, कहीं ना कहीं वो एडजस्ट हो गए। और जो लोग एक धर्म को छोड़ कर करके दूसरे में वो गए, वो भी जो है वो पहले के धर्म को वो नहीं भुला पाए और उसको वो कंटिन्यू किए रहे। ठीक है, तो ये जो एक चीज़ है यहाँ पर ये देखने को मिलती है। ठीक है, साथ ही यहाँ पर ये ध्यान में रखिएगा कि भारत में जो धर्म है, है ना, धर्म की बहुत बड़ी भूमिका मानी जाती है और रहती है। पिछले वाले प्लेट में धर्म के बारे में भी चर्चा है, वो मैंने यहाँ पर छोड़ दिया है। ये जो धर्म है है ना। धर्म को भी अब यहाँ पर आपको समझने की आवश्यकता है। जब हम वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे, तो फिर अभी हम इसके बारे में और समझेंगे कि धर्म का मतलब क्या होता है और धर्म से संबंधित जो महत्वपूर्ण घटक थे वो किस तरीके से आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ध्यान देना कि भारत में जो धर्म है ये किस तरीके से आगे बढ़ा। यहाँ पर हिंदू धर्म का उदय हुआ, है ना, यहाँ पर बौद्ध धर्म का उदय हुआ, जैन धर्म का उदय हुआ। और ये केवल एक नाम ही नहीं है बल्कि ये एक विचार है, ये एक दर्शन है, है ना। और इनके माध्यम से जो भारत का एक बहुत व्यापक जो एक चरित्र है वो रिफ्लेक्ट होता है, वो सामने परिरक्षित होता है, है ना। और ये जो धर्म है आज तक कंटिन्यू बने हुए हैं। ऐसा तो है नहीं कि जैन धर्म समाप्त हो गया या बौद्ध धर्म समाप्त हो गया या हिंदू धर्म समाप्त हो गया या फिर इनके जो विचार हैं, इनके जो दर्शन हैं, इनके जो सिद्धांत हैं वो समाप्त हो गए, ऐसा तो है नहीं, है ना। तो ये सभी जो धर्म है इनका उस समय से लेकर कर के आज तक जो इनके माध्यम से सिद्धांतों का प्रचार प्रसार और विकास हुआ है वो आज तक बना हुआ है। इसमें कुछ सकारात्मक बातें भी हैं, कुछ नकारात्मक बातें भी हैं और इसके साथ मिलकर करके पॉजिटिव और निगेटिव दोनों फैक्टर्स को मिलकर मिलाकर कर करके यह चीज़ें आगे कंटिन्यू बनी हुई हैं। ठीक है, क्या है सर आपको अपने, हाँ चलिए अब आगे हम बात करते हैं। यहाँ पर हम अब आगे समझते हैं कि अतीत की प्रासंगिकता किस तरीके से यहाँ पर देखी जाती है, वर्तमान में अतीत की प्रासंगिकता कैसे दिखती है। ये अपने आप में बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके माध्यम से हम ये समझते हैं कि वर्तमान में जो स्थितियां हैं, वर्तमान में जो परिस्थितियां हैं, उसके बारे में हम किस तरीके से आगे चीज़ों को इवेल्युएट करें, हम किस तरीके से उसको देखें, उसके हिसाब से हम क्या कुछ करें ताकि जो वर्तमान में स्थिति है या जो पहले की स्थिति है उसमें सुधार हो और उसमें कुछ संशोधन हो। यहाँ पर देखो ध्यान रखना कि जो अतीत है, अतीत को दो स्तरों पर यहाँ पर समझने की आवश्यकता है। एक तो है कि एक सुधार के स्तर पर, ऐसा तो है नहीं कि अतीत में जो भी कुछ हुआ है वह सब कुछ अच्छा ही हुआ है, कुछ बुरा भी हुआ है, है ना। जो कुछ बुरा हुआ है उसको हम सुधारने की कोशिश करेंगे और कोशिश हो भी रही है, ऐसा नहीं है कि कोशिश नहीं हो रही है, ठीक है। जैसे कि पहले के समय में सती प्रथा का प्रचलन था, उसके बाद सती प्रथा को लेकर के सती प्रथा का विरोध किया गया, उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे बदलती चली गई। महिलाओं की जो स्थिति थी पहले भारत के समाज में, वह एक समय के लिए उन्नत अवस्था में थी महिलाओं की स्थिति, उसके बाद उसमें गिरावट आई, उसके बाद उसमें और गिरावट आई। यह जो एक उत्थान और पतन का दौर है ये हर स्तर पर देखा गया, चाहे वह वर्ण व्यवस्था के स्तर पर बात करें, चाहे महिलाओं की स्थिति के स्तर पर बात करें, चाहे वो शिक्षा की स्थिति के स्तर पर बात करें, चाहे वह जाति व्यवस्था के स्तर पर बातचीत करें, है ना। तो यहाँ पर हमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही स्तरों पर समझने की आवश्यकता है कि पहले का जो समाज था उसमें जो अच्छाइयाँ हैं उसको हम कैरी ऑन करें, उसको हम कंटिन्यू करें, और वो कंटिन्यू हो भी रही हैं और उसको अपनाने की आवश्यकता भी है ना। पहले के समय में प्राचीन भारत की यदि हम बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि हड़प्पा सभ्यता में पीपल के वृक्ष को महत्व दिया जाता था, उसकी पूजा की जाती थी, है ना। नदी को महत्व दिया जाता था, नदी की पूजा की जाती थी। तो आज के संदर्भ में भी पर्यावरण पारिस्थितिकी के संरक्षण के दृष्टिकोण से आज भी वृक्षों की पूजा, नदी की पूजा की जाती है, करनी चाहिए, है ना। तो ये अपने आप में एक जो इंटरकनेक्शन है वो यहाँ पर दिखता है और इसीलिए ये समझना जरूरी है कि वर्तमान में अतीत किस तरीके से प्रासंगिक है। और इसी के आधार पर जब व्यक्ति इस आधार पर इतिहास को पढ़ता है, इतिहास को समझता है, तो फिर वह चीज़ों को अच्छे से लॉजिक के साथ में, तार्किक तरीके से वो इवेल्युएट करता है और उसके हिसाब से वह आगे कदम बढ़ाता है। ठीक है, तो आज की चर्चा में हमने इस सभी फैक्टर्स को अच्छे से समझने की कोशिश की है। इसमें जो भी चीज़ें हैं उसका क्या आशय है, क्या उसका दृष्टिकोण है, इसको हमने विस्तार से देखा और समझा है। ठीक है, अच्छा, अब इस लेक्चर के आधार पर एक सवाल मैं आपके लिए छोड़े देता हूं। यहां पर ध्यान रखिएगा कि वर्ष 2014 में यह सवाल पूछा गया था। ये सवाल क्या था कि शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का एक चैत्र ग्रेगोरियन कैलेंडर पर आधारित 365 दिन के सामान्य वर्ष की निम्नलिखित तिथियों में से किस एक के तदनुरूप है? इसका उत्तर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। ऑप्शंस दिए गए हैं मार्च 22 मार्च, 15 मई, 31 मार्च या फिर 21 अप्रैल। बहुत ही इजी सा ये सवाल था, 2014 में ये आईएएस प्री परीक्षा में पूछा गया था। मैंने आपको शुरू में ही बताया था जब हम कैलेंडर के बारे में पढ़ा रहे थे कि इससे आधारित एक सवाल भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और एक दो बच्चे ने पूछा भी था कि जो सवाल हैं, सवाल भी आप दिया कीजिए। तो यहाँ पर सवाल मैंने दिया है जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया था, इसका उत्तर आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। मिलते हैं कल के लेक्चर में शाम पाँच बजे। कल हम लोग नेक्स्ट जो चैप्टर है rs sharma जी की पुस्तिका का, उस पर हम बातचीत करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, पहले ही ध्यान में आपको रखना चाहिए कि जो rs sharma जी की 29 चैप्टर्स हैं उनकी पुस्तिका में, उसमें जो प्रथम चार चैप्टर्स हैं ये भारत के इतिहास को समझने में एक आधार का काम करते हैं। देन फिर एक एक कर करके यह जो क्रम है वो आगे बढ़ता जाएगा और देन फिर पूरा का पूरा जो प्राचीन भारत का इतिहास है वो हम एक एक कर करके देख पाएंगे। आज की चर्चा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं कल शाम पाँच बजे नई जानकारियों के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.